Hey guys, welcome back to the channel Super Ideas. Super Ideas में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं करवा चौथ के फास्ट की, जो कि सभी लेडीज बड़ी ही धूमधाम से मनाती हैं, बड़े अच्छे से सेलिब्रेट करती हैं। अपने पति की आयु लंबी हो, उनके पति की आयु, इस कामना के साथ वो इस व्रत को पूरा करती हैं, पूरा दिन भूखा प्यासा रहकर। तो ऐसे कौन से काम हैं जो कि आपको करवा चौथ के व्रत में नहीं करने चाहिए, वो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, ताकि आपको इस व्रत का फल जो है वो पूरा मिले। तो जब भी हम किसी फास्ट को करते हैं तो हम हमेशा ये कोशिश करते हैं कि जो भी विधि विधान है उस विधि विधान से हम उस फास्ट को करें, उस व्रत को पूरा करें और जो उसका फल है वो भी हमें अच्छे से मिले। उसके लिए हम पहले कितने ही दिनों पहले हम तैयारियां शुरू कर देते हैं और हर्षोल्लास के साथ उस फास्ट को हम पूरा करते हैं। तो करवा चौथ के जो नियम हैं वो आपको कभी नहीं भूलने चाहिए। हर घर में अलग-अलग होता है। भूखे प्यासे रहकर लेडीज जो है स्त्रियां हैं वो व्रत को पूरा करती हैं ताकि उनके पति की आयु लंबी हो। कुछ घरों में चलन है कि वो शाम को जैसे फ्रूट्स भी खा लेते हैं या पानी पी लेते हैं, चाय पी लेते हैं, चाय पी लेते हैं, फ्रूट्स खा लेते हैं। तो वो सबका अपना-अपना है कि जिस विधि के साथ वो करते हैं। तो ऐसी कौन सी बातें हैं जिन बातों का आपको ध्यान में रखना है? सबसे पहली बात कि दान में आपको क्या-क्या वस्तु नहीं देनी है। करवा चौथ का व्रत बहुत ही खास होता है क्योंकि सब अपने पति की उम्र लंबी हो इसलिए रखते हैं। तो कुछ खास बातों का ध्यान आपको यहाँ पर देना होता है। सबसे पहले तो आपको उजले या भूरे या काले, नीले इस रंग के कपड़े आपको नहीं पहनने चाहिए। आप कोशिश करें कि आप जो कपड़े पहन रहे हैं, जो भी कपड़े खरीद रहे हैं, वो आप लाल कपड़े, हरे कपड़े, जो मैरून कलर आता है इस तरीके से, या येलो, इस तरीके के कपड़े जो है वो आप खरीद सकते हैं और वही आप पहन सकते हैं। क्योंकि करवा चौथ का जो फास्ट किया जाता है उसमें हमेशा नए कपड़े पहने जाते हैं, नए कोरे कपड़े, नए कपड़े लाती हैं स्त्रियां और वही कपड़े धारण करती हैं। अगर बाय चांस कभी भी ऐसा हो कि आप नए कपड़े नहीं ला पा रहे हैं या कुछ भी किसी भी कारण से आप नए कपड़े नहीं ला पाए हैं, तो आप जो शादी के टाइम पे आपने साड़ी पहनी थी, आपने लहंगा पहना था, वो पहन कर भी आप फास्ट रख सकते हैं और उसके बाद आप फास्ट को खोल सकते हैं। तो इसके अलावा आपको करवा चौथ के दिन किसी को भी दूध, दही, चावल या फिर कोई वस्त्र दान नहीं करना चाहिए। ये बात आपको ध्यान में रखनी है, दान में नहीं करना चाहिए। हालांकि हम अपने जो लेडीज रहती हैं वो अपने सास के लिए कपड़े निकालती हैं जो आप सास को देती हैं, लेकिन इसके अलावा ये बाकी चीजें जो हैं वो किसी को दान में नहीं देनी चाहिए।
वैसे तो आप हर रोज अपने बड़ों से आशीर्वाद लेते हैं, लेकिन करवा चौथ के दिन विशेष रूप से बड़ों का आशीर्वाद लेनी चाहिए। इससे पति की आयु लंबी होती है। मन में कोई बात है कि वो क्या बात है जो आपको भूल कर भी अपने मन में नहीं लानी है, तो करवा चौथ के दिन गलती से भी आपको अपने पति के अलावा किसी अन्य पुरुष के बारे में किसी तरीके का ख्याल मन में नहीं लाना चाहिए और ना ही आपको किसी अन्य सुहागन स्त्री को भला बुरा या शाप देने की गलती भी नहीं करनी चाहिए। किसी को भला बुरा नहीं बोलना चाहिए। आपने करवा चौथ का फर्स्ट फास्ट रखा है, हो सकता है किसी के कल्चर में नहीं है, वो नहीं रखते हैं, तो कुछ भी किसी तरीके का बुरा भला आपको नहीं बोलना चाहिए किसी भी सुहागिन स्त्री के लिए। सुहाग की वस्तुओं का आपको ध्यान रखना चाहिए कि करवा चौथ के दिन आप जो स्त्रियां हैं वो 16 श्रृंगार करती हैं, तो जैसे चूड़ी है, बिंदी है, सिंदूर है, ये सारी चीजें जो आपकी श्रृंगार की चीजें हैं ये कभी भी आपको कूड़ेदान में नहीं फेंकनी चाहिए। आप अपने जो नई कपड़े वस्त्र खरीदती हैं उसके साथ ही आप स, स, अपने श्रृंगार की वस्तुएं खरीदती हैं, अपने चूड़ी कंगन खरीदती हैं, तो अगर कोई सुहाग की ऐसी वस्तु है जो पहनते समय आपसे टूट जाए तो आप उसे नदी या तालाब में प्रवाहित करें और सुहाग की लंबी उम्र की कामना के लिए, लंबी उम्र की कामना आपको करनी है, उसको कूड़ेदान में नहीं आपने फेंकना है। क्या विशेष कार्य करें कि पति की आयु बढ़े? करवा चौथ के दिन आपको सिलाई, कढ़ाई या कटाई नहीं करनी चाहिए। साथ ही इन सब कामों के लिए कैंची का प्रयोग भी नहीं करना चाहिए। करवा चौथ का व्रत करने वाली महिलाओं को इस दिन समय बिताने के लिए आप ये नहीं कि सो जाएं, समय नहीं बीत रहा, भूखा प्यासी या ताश के पत्ते खेल लें या चुगली कर लें, ऐसे काम आपको नहीं करनी चाहिए। इस दिन आप सतियों की कथा और पौराणिक कथा आपको सुननी और पढ़नी चाहिए। साथ ही आपको भजन कीर्तन भी करना चाहिए। ऐसा करने से जो करवा महारानी है उसकी कृपा बनी रहती है और पति की उम्र भी लंबी होती है। भोजन आपको कैसा करना चाहिए? करवा चौथ के दिन आपको कभी भी भूल कर भी मांस, मछली, अंडा, मुर्गा इस तरीके का जो है आपको खाना नहीं खाना चाहिए। आपको ध्यान रखना चाहिए कि इस नियम का पालन केवल व्रती महिलाओं को ही नहीं बल्कि उनके पतियों को भी करना होता है, यानी कि वो लोग भी मांस, मछली, अंडा, मुर्गा उस दिन ना खाएं। और मान्यता है कि अगर इस नियम का पालन न किया जाए तो व्रत करना व्यर्थ है। करवा महारानी भी व्रती पर प्रसन्न नहीं होती है। तो आपको सात्विक आहार खाना है। कुछ घरों में चलन होता है कि जैसे पूड़ी, खीर, हलवा इस तरीके से बनाते हैं, तो जो भी आपके घर में चलन है या आपके पति देव को जो पसंद है, आ, आपको जो पसंद है या आपके घर घर वालों को जो पसंद है वो खाना आप जो है यहाँ पर बना सकते हैं। आजकल तो लोग बाहर जाकर खाना पसंद करते हैं, तो बाहर के खाने में पता नहीं कि आप जहाँ पर जा जिस रेस्टोरेंट में वो वेज नॉन वेज है, तो ट्राई कीजिए, कोशिश कीजिए कि आप घर पे ही खाना बना लें। आपकी फैमिली में कोई भी है वो घर पे खाना बनाए और सब लोग मिल बांट के घर पर खाना खाएं। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो की अपडेट आए उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बता सकते हैं अगर आपको किसी भी व्रत, त्योहार की कथा, कहानी, नियम कुछ भी अगर आपको जानना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, वो वीडियो भी हम आप लोगों के लिए जल्दी ही लेकर आएंगे। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक thank you so much, bye, take care.